कुछ लोगों को कुत्तों से बेहद प्यार होता है और वो अपने घर में भी कुत्ते पालने लगते हैं। आपने लोगों को एक, दो या तीन कुत्तों को घर में पालने के बारे में सुना या फिर देखा भी होगा, लेकिन महाराष्ट्र के पुणे से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनने के बाद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या कोई माँ बाप कुत्तों के प्रेम में पागल होकर ऐसा भी कर सकता है। जी हाँ, महाराष्ट्र के कोंढवा गांव इलाके में एक माँ बाप ने अपने 11 साल के बेटे को 22 कुत्तों के साथ पिछले 2 साल से कैद किया हुआ था। माता पिता दोनों जॉब किया करते थे और वह सुबह से घर से जल्दी निकलते और देर रात घर में घुसते और वह कई दिनों तक घर से बाहर भी रहा करते थे। लेकिन इन सब के बीच उनका 11 साल का मासूम बेटा इन आवारा 22 कुत्तों के साथ टाइम गुजार रहा था और वो भी कुत्तों के जैसे ही हरकत करने लगा। एक दिन जब बालकनी में बैठे बच्चे की पड़ोसियों ने यह हरकत देखी तो वह हैरान रह गए, क्योंकि वह भी बिल्कुल कुत्तों जैसी ही हरकतें कर रहा था और उसके घर से लगातार कुत्तों के भौंकने की आवाजें आया करती थी। जिसके बाद पड़ोसियों ने शिकायत के बाद पुलिस ने फ्लैट पर छापा मारा और अंदर का नजारा देखकर पुलिस कर्मियों का भी दिल दहल गया। छोटे से फ्लैट में एक, दो, तीन नहीं बल्कि 22 कुत्ते एक साथ रह रहे थे और उन सब के साथ वह मासूम बच्चा भी रह रहा था। पुलिस ने बच्चे को बेजुबानों के साथ मुक्त करवाया और बुधवार रात इस मामले में कार्यवाही करते हुए पुलिस ने आरोपी माता-पिता को गिरफ्तार कर लिया है। पुणे पुलिस के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक सरदार पाटिल ने बताया कि बच्चों को घर में गलत ढंग से कैद करने के लिए हमने संजय लुधरिया और शीतल लुधरिया नाम के पति पत्नी को अरेस्ट किया है। दोनों कोंढवा इलाके की कृष्णाई बिल्डिंग में रहते थे। इन्होंने अपने घर में 22 कुत्तों को रखा हुआ था। इनमें से ज्यादातर सड़क से उठाए आवारा कुत्ते थे। पाटिल ने बताया कि आरोपी दंपति खाना दाने के लिए घर में आते थे और फिर कुछ देर वहां रहने के बाद वापस चले जाया करते थे। पाटिल ने बताया कि कृष्णाई बिल्डिंग के रहने वाले कुछ लोगों ने घर में कैद बच्चे को खिड़की पर खड़े होकर अजीब अजीब हरकतें करते हुए देखा। इसके बाद चाइल्ड लाइन की अनुराधा सहस्त्रबुद्धे को फोन करके इसकी जानकारी दी गई। यह बच्चा आमतौर पर बालकनी या फिर खिड़की पर बैठा रहता था। घर में दिन भर कुत्तों के भौंकने की आवाज आया करती थी। पिछले एक सप्ताह से घर में बेहद दुर्गंध भी आ रही थी, जिसके बाद पड़ोसियों ने परेशान होकर कंप्लेंट की थी। इस शिकायत के बाद पुलिस हरकत में आई और चाइल्ड लाइन की मदद से कृष्णाई बिल्डिंग के फ्लैट में छापा मारकर बच्चों को निकालकर चाइल्ड लाइन वेलफेयर सेंटर के हवाले करके बाल सुधार गृह में भेज दिया है। तो वहीं माता-पिता पर अब जुवेनाइल जस्टिस एक्ट धारा 23 और 28 के तहत मामला दर्ज किया गया है। इस मामले का सबसे दर्दनाक पहलू यह है कि बच्चे को एक बेडरूम वाले घर में 22 बेजुबान जानवरों के साथ रहने को मजबूर होना पड़ा। जांच में सामने आया है कि आरोपी दंपति को कुत्ते पालने का शौक था और वे घर में अक्सर कुत्ते लाते थे और उन्हीं के साथ रहने से बच्चे में भी वैसे ही लक्षण आ गए। पड़ोसियों ने पुलिस को बताया कि बच्चा खिड़की में बैठकर कुत्तों जैसी हरकतें करता था। कोरोना के कारण स्कूल 2 साल से बंद थे। अब जब बच्चा स्कूल जाना शुरू हुआ तो बच्चे ने स्कूल में कुछ छात्रों को कुत्तों की तरह काट लिया। पुलिस इन दावों की पुष्टि के लिए आज स्कूल जाकर मामले की जांच भी करेगी। इस मामले में चाइल्ड लाइन की कोऑर्डिनेटर अपर्णा मोदक का कहना है कि जब बच्चे को बरामद किया गया तो घर के हालात बेहद खराब थे। पूरे घर में गंदगी भरी हुई थी।